यह दिया गया है कि A B C एक राइट एंगल टेंगल है A B C M इसके मिट पॉइंट से एक लाइन जा रही है A B के A B का मिट पॉइंट है M और वो उसको तोकट करती है साथ में उसको अगर आगे प्रेड्यूस किया पेज नमबर निकाली है 120 तो यह जो CM है वो आगे MD के भी इक वह है यह गीवन है तो इतनी चीज़ें गीवन है और हमने यह प्रूव कर लिया था फर्स्ट पार्ट क्या प्रूव हो गया था कि प्रूवेंट क्या है भी MD बीच वाला पाइंट M है बीच का पाइंट M है ठीक अब देखो कि इतनी बात हम लोगों ने देख ली अब जड़ा देखें की नाव अब सेकेंड पार्ट देखो तू प्रूव क्या प्रूव करना है की एंगल डीवीची डीवीची इस राइट एंगल अच्छा यह बताओ प्रूव में की जो ट्रेंगल एंगल एंप सी है क्या वो बी इंबी के इक्वल है अब चप्रूव करके देखते हैं नहीं ट्रेंगल की बात कर रहा है एंजी और बींडी ऐसे चलेगा की नहीं यह बताओ तो यह जो एंगल एंगल है क्या वो इसके इकवल होगा बिल्कुल उसी ओर्डर में चलना देखें क्योंकि हम यहां से यह चले यहां से यह चले तो क्या म, A, C म, A, C और M, B, D के इकवल होगा So by C, P, C, T यह होगा C, P, C, T So by, चक कर लेते हैं By, C, P, C, T हमारे पास दो ट्रेंगल है एक यह है और जो दूसरा वाला है यह इधर है यह ज़रा देखो कि मान लिजिए एक ट्रेंगल यह है और एक ट्रेंगल यह है और एक में हम यह कह रहे हैं कि A, M, C A, M, C तो क्या जो C, M, A होगा चक करना Sorry, M, A, C M, A, C है यह पड़ो M, A, C अद दूसरा क्या है क्या वो M, B, D के इक लोगा चक कर लो वही ओर्डर है क्यों? क्योंकि यह दोनो क्या हैं? और इसका ज़रा ओर्डर देखो क्या M, A, C M, A, C और M, B, D क्योंकि हर एक पार्ट कर्रिस्पॉंडिंग होते हैं कि नहीं? तो अगर यहां M से A जाओ बे तो क्या यहां से M से B नहीं जाओ कि M से D चले जाओ क्या जाओ जाओ कर्रिस्पॉंडिंग की तरफ बढ़ा जाता है जड बना रहा है क्या? आर दे मेकिंग जड बताईएं तो यह तो जड है ना? तो जड होने की वज़े से क्या होगा? की बट बाई C-P-C-T एंगल M-A-C इस इक्वास टू एंगल M-B-D बट इस आर लेकिन यह है क्या? तो अल्टरनेट इंटीर एंगल होगा है अल्टरनेट इंटीर एंगल होगा है तो उससे क्या चीज़ कंक्लूड होती है प्रार्तना? अगर यह अल्टरनेट इंटीर एंगल है तो मालो यह है इधर देखो जरा यह इसकी एक्वास होगा तो इससे क्या प्रूब होता है? कौन सी दो लाइन पैललल है? अगर अल्टरनेट इंटीर एंगल हुए तो कोई दो लाइन तो पैललल होगी? हाँ A, C, B, D A, C और B, D parallel So A, C is parallel To B, D A, C parallel हो Gya B, D अगर A, C और B, D parallel हो Gya तो क्या आप ऐसा तो नहीं समझ रहे हैं कि B, C इसका Transversal हो Gya क्योंकि वो दोनों को Cut कर रहा है and एंड, B, C is transversal, क्या कार्टी काप ऐसा भी समझ रहे हैं, कि यह दोनों co-interior angle है, दो parallel line को अगर एक transversal cut करें, तो एक ही तरफ बनने वाले दोनों interior angle, co-interior angle होते हैं और उनका supplementary होता है, क्या ऐसा हो सकता है कार्टे, बोलो जैसे ये ये दो ट्रांसवर्सल ये दोनो ये चीज़े हैं ओके नाव अबी देश्ट अबी देश्ट अबी देखो यानी फिर इस से क्या होगा कि अगर दो लाइन क्या हो इस वज़े से बी सी इस ट्रांसवर्सल एन जो इसमें ये दोनों एंगल बन रहे हैं कौन कौन से ये दोनों लाइने तो ऐसे ही है इनका कोई खास ज़्यादा रोल नहीं है तो इस लिए जो डी बी सी और ए हाँ सो ट्रांसवर्सल है एन एंगल डी बी सी एन एंगल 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 ये कैसे हैं इस आर को इंटीर एंगल एंगल तो इन दोनों का स्थां क्या हो गया ACB ट्रांसवर्सल एंगल से 180 डिग्री होगा लेकिन क्या इसमें ACB 90 डिग्री है तो यदि ये 90 डिग्री है तो डी बी सी कितना हो सकता है येस तो एंगल डी बी सी इस वन एंटी माइनस 90 डिग्री तो एंगल डी बी सी 90 डिग्री हुआ किया यही सेकंड पार्ट था थेंस पूउव अच्छ सेकंड पार्ट के लिए मैंने ही इंगल इसके ipal पूप किया फिर nut parallel प्रूप करने के बाद हमने इन दोनों आंगल को को इंटीर मान लिया और को इंटीर मानने के बाद बाच्चू की को इंटीवियर का सम सप्ली मेंटरी होता है तो सप्ली मेंटरी लिखा और सप्ली मेंटरी लिखने के बाद एग इंखल कुना इंटी कर अभी ब्लॉड है अच्छा एक मिनट जस्ट एक मिनट फिर रूपी है अब देखो तीसरी चीज क्या कह रहा है थर्ड इसमें पॉइंट कह रहा है की टू प्रूव ट्रेंगल डी बी सी इस कांग्रूएंट ट्रेंगल ए सी भी तो अब हम जड़ा देखें की यही ट्रेंगल है एक इसमें कौन कौन सा है तो कहरा यह प्रूव करो कि डी बी सी और ए तो डी बी सी और ए सी भी ए इसी भी और डी बी इसी तो इन दोनों की इस प्रूव करो यह चीज दिखाओ की डीवी सी यह वालए वाला ट्रेंगल किसके कांगोएंट है तो एक यह ट्रेंगल ले रहा है यह वाला प्रूफ करो लेकिन किसके अश्यक्ते कांगोएंट दिखाने को बोल रहा है अच्छा तो यह मुझे बताइए प्रूफ में क्या किसी की सीपी सीटी से यह राता सकती है कि हमने यह प्रूफ कर लिया है कि amc is congruent to triangle bmd ठीक है प्रूफ एबब प्रूफ इन पार्ट वन तो इसकी सीपी सीटी से हाँ बोलो अब इससे बाइस सीपी सीटी से क्या होगा बीसी क्या एसी इस एक्वल टू बीडी हो सकता है क्या इसकी इंप्रिणर हो गई ना तो एक मिनेट रुकू इसी चला दें थोड़ा ठीक हो जाती होगी ब्लूड हो जाएगी तो बता देना फिर एसी चला देंगे फोन थोड़ा गरम हो जाता है ठीक हो जाए अच्छा यह देखो सीपी सीटी से बताओ क्या एसी बीडी के एसी इस इक्वल्स टू बीडी एसी हो गया बीडी के इक्वल अच्छा और यह मैं किस ट्रेंगल में ले रहा हूं जो चीज तुमको प्रूब करनी वही ले लो डी बी सी एन एसी भी तो हमने यह चीज प्रूब कर दी डी वी और एसी लिया तो डी बी पहले लिखना चाहिए था जैसा होता है उसी ओर्डर में भी लिखा जाता है हुआ है तो अब यहां लिख लें है कि की सीपी सीटी से क्या चीज हो गया बीडी किसके इक्वल हो गया बीडी इस इक्वल स्टू सी यह और बताओ बीडी अब बीडी सी इस इक्वल स्टू सी भी यह और जब कुछ लोग यह बता रहे हैं कि यह बीडी का नाइंटी डिग्री ले लो ऐसे बन जाए वह ठीक बता रहे हैं कि बताईए कि यानि यह चीज कही जा रही है कि डीवी सी क्या है बताओ हाँ बोलो डीवी सी राइट एंगल टैंगल है हाँ और यह बताओ एसी भी क्या है हाँ बोलो बेटा हाँ हाँ ए ए ए ए एसी बी ठीक है अभी फिर से बता देंगे इसको इस सवाल को फिर से कराएंगे तो हाँ ठीक है वो हम बता देंगे तो अब यहां तक बात समझ में आ गई है ब्लड ब्लरोरी तो रुको भी हाँ हाँ फिर यहां अबसा देंगे हाँ तो तो अभी कुछ ठीक हुई कि बला रहा है चलो ठीक है अब देखो कि इससे क्या पता चलता है यह इसके इक्वल तो यह फिर इनाइन्टी डिग्री और फिर यह तो कौन सा कॉन्गुएंसी बना हाइपोटेनियस की तो बात ही नहीं की गई है हाइपोटेनियस कहां से ला रही बीच में एस फिर से देख एस साइड लो ना साइड एंगल साइड और यहां क्या लो एस एस साइड एंगल साइड एंगल साइड तो क्या हो जाएगा कौन सी कॉन्गुएंसी है कॉन्गुएंसी जो ट्रेंगल डी बी सी इतनी बात समझ जाना गई कि यह कॉन्गुएंसी हो गया और फोर्थ पार्ट तो फोर्थ पार्ट क्या कहता है कि प्रूफ करना है तो प्रूफ सी एम अचा फोर्थ कर लेते हैं सी एम इस इक्षट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ऐसा भी बताती है कि यहाँ पर प्रूफ चक कर लें तो प्रूफ में एज ट्रेंगल डी बी सी इस कॉंगूएंट ट्रेंगल ए सी बी तो इस से क्या बी ये बी ये तो नहीं होगा डी बी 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 ये और क्या बन रहा है डी सी जो DC है वो AB के इक्वल होगा क्या तो जो DC है यानि इसका हाइपोटेनियस और इसका हाइपोटेनियस तो भाई CPCT क्या हुआ DC is equals to AB DC AB के इक्वल हो गया यह चीज़ है अच्छा एक बात बताओ कि DC AB के इक्वल है तो क्या DC में भी हाफ से multiply किया जा सकता है और AB में भी दोनों तरफ हाफ से multiply कर दो क्योंकि हाफ आफ इक्वल साइड इक्वल होती ही क्या और DC का हाफ क्या है क्या CM यह तो सुरू से ही दिया जा रहा ही यह दोनों DC का हाफ क्या है CM CM किसके equal हो गया हाफ AB बो लो correct है हाँ बो लो clear है अनुराण समझ में आई बात कर AB किसा है देखो DC AB के equal है CP CT से DC और AB अब दोनों तरफ multiplying by half फिर मैंने क्या किया multiply by half तो हमने AB को कुछ नहीं किया है हमने DC का half किया है तो आधी रोटी क्या पूरी की आधी होती है फिर से देखो जैसे हाँ बोलो सुर्यांस हमने half से multiply कर दिया तो अगर हमने किसी भी चीज में जैसे DC है तो DC अभी हम दूसी तरीके से देखे है चलो DC is equal to AB है तो क्या DC को CM plus MD लिख सकते हो बोलो बताओ लेकिन क्या MD खुच CM के बराबर है चै कर लो दोने एक पल है तो AB क्या 2 CM AB के बराबर है तो क्या CM is equal to half AB आप ऐसे कर लो है बोलो clear है ऐसे कर लो ठीक अच्छा some properties of triangle देखिए कि कुछ properties भी है कि what does it mean by ISO slisht triangle क्या होता है तीक है ISO slisht triangle ISO slisht triangle तीक है a triangle whose two sides any two sides are equal क्या होता है है तीक है तीक है तीक है तीक है हाँ so different जो whose all sides are different any two sides are not equal ठीक है whose all sides are unequal और right angled triangle क्या होता है तक है अच्छा whose one angle is right angle now equilateral triangle क्या होता है तीक ingredients lateral का मतलब क्या होता है triangle lateral का मतलब के side होता है और equi का मतलब same जिसकी तीनों side same हो equilateral lateral का मतलब क्या होता है equilateral अच्छा quadrilateral का क्या मतलब समाचते हो जिसमें चार side हो को quadrilateral का मतलब 4 lateral का मतलब हमेशा side होता है तो who's all three sides are equal acute angle triangle क्या होता है acute angled triangle so whose all the angles are less than 90 degree whose all the angles triangle triangle पी सब में लिखना whose all angles are 90 degree a triangle whose all angles जैसे शुरू में नहीं लिए a triangle ऐसे सब में लिखना whose all angles are less than 90 degree जैसे ये देखो ये मैंने एक ऐसे triangle बना दिया तो इसमें कोई अगर ये 80 degree है ये 70 degree है ये 50 degree है 50 नहीं होगा इसको 30 दे लो 30 degree क्योंकि 180 होना चाहिए तो क्या ये acute angle triangle है अच्छा obtuse angle triangle क्या होता है तो देख लो ऐसे अगर कोई triangle आपको मिल जाए जिसका एक angle 90 से ऊपर हो तो उसे क्या टेहेंगे अच्छा प्रेंगल होज क्या अभी आइसो स्लीज भी हो गया वोज वन एंगल इस मोर देन 90 डिग्री वह अगर वह हम आगे बताएंगे अगर एंगल इक्वल होगा तो उसकी अपोजिक की साइड इक्वल होगी यह आने वाली प्रॉपर्टी है अभी यह थेोरम 7.2 की बात कर रहे हैं जो भी मैं थोड़ी दिने बताने वाला हूँ यह बताऊ यह कौन सा ट्रैंगल है at compare दाइट अभी त्रेंगल ट्रॉपर्टी जया इसी टरीके से यह कैसा ट्रैंगल हो गया और इक्वी लेटर ट्रेंगल में प्रार्थना तीनों एंगल एक्वल होते हैं या तीनों साइड प्रार्थना सब कुछ एक्वल होता है ये सारे एंगल भी कितने होते हैं 60 degree, यह अगली exercise में प्रूफ किया जाएगा, अभी नहीं करेंगे, तो अब देखो, चलो, Theorem 7.2, Theorem 7.2, Angles opposite to equal side of iso-slist angle are equal, Angles opposite to equal sides of an iso-slist angle are equal. अब देखो, कि गिवन क्या है, गिवन है कि ABC is iso-slist angle with equal sides, AB is equals to AC, गिवन है, ABC is iso-slist angle with AB is equals to AC to prove, प्रूफ क्या करना है, कि जो equal side है, उसके opposite का इंगल, क्या, इस side के opposite यह इंगल है क्या, इसके opposite, क्या, इसके opposite यह angle है, क्या, तो प्रूफ क्या करना है, कि angle B is equals to angle C, एंगल B is equals to angle C, यह प्रूफ करना है, प्रूफ देखिए, अच्छा, प्रूफ करने के लिए, हम इसमें क्या करेंगे, कि, यहाँ पर, एक angle by sector draw कर लेंगे, यह जो angle है, इसका आधा, तो draw angle by sector AD, draw angle by sector of angle A, that is AD, अगर हमने इसे angle by sector मान लिया है, तो क्या यह angle इसके equal हुआ है, in triangle BAD, BAD and triangle CAD, BAD और CAD, तो BAD और CAD में सुर्यांस हमको congruence प्रूफ कराओ, कैसे यह congruent है, प्रांथना आप कराओ, नहीं, नहीं आपने, तेज बोलो प्रांथना, आवाज कमा रही आती है, बीए इस इकवाज टू C, और बोलो, एंगल, ए थोड़ी नहीं बोल सकती हो, ए में तो दो एंगल हैं, किस एंगल की बात करे हूँ, पूरे एंगल का नाम बताओ, एंगल C, A, D और अगल C, A, D एसा क्यों इकवाज हैं, एंगल B, A, D होगा नहीं, बीए डी होगा, तो B, A, D और C, A, D होगा, ये इकवाल क्यों हैं, क्या बाई कंस्ट्रक्शन हैं क्या, लिख सकती हो AD is angle by sector by construction अच्छा और बताओ AD is equals to AD ये common हो गया तो कौन सी congruency बनी देखो S A S side angle side so by अच्छा बताया आपने by S A S okay by S A S congruency criteria क्या हो जाएगा triangle B A D will be congruent to triangle C A D तो अब जड़ा देखो कि B A D C A D के congruent हो गया है तो that is B A D और C A D तो अब अगर ये दोनों triangle congruent हो गये हैं तो क्या सी पी सी टी से कुछ बाहर निकल क्या रहा है तो ये बी किदर की और पड़ रहा है तो देट इस आप चाहे तो B भी बोल सकते हैं एंगल B भी क्योंकि ये free एंगल है अगर अकेला एंगल है तो सिर्फ B भी बोलो जाता है और उदर एंगल C सो भाई C P C T आगया हैंस प्रूट तो इससे क्या पता चलता है कि equal side के opposite का एंगल भी equal होता है मान लिए अगर हमारे पास एक टैंगल में ये 6 cm है ये 5 cm है ये 5 cm है और ये 50 degree है तो कोई मुझे बता सकता है कि ये कितना होगा 80 degree ये सही बता है क्योंकि ये 50 होने से क्या ये भी 50 हो गया और फिर दोनों 50 के होने से ये 100 हो गया तो बचा कितना ये चीज़ है अब देखो की theorem 7.3 theorem 7.3 क्या क्या क्याता है की the sides opposite to equal angle पलेट के पूछ रहा है इसी theorem को the sides opposite to equal angles of a triangle यानि की अगर हमारे पास एक ऐसा ट्रेंगल है और जिसमें एंगल इक्वल है तो कह रहा है इसकी अपोजिट की side इक्वल इक्वल प्रूब करो figure वही है given क्या है की angle B is equal to angle C to prove बी के अपोजिट साइट क्या है बताओ क्या A C है B के अपोजिट तो A C C के अपोजिट क्या है यह भी तो यह हमें प्रूफ परना प्रूफ देखिए prove करने के लिए मैंने इससे इस पर पर्पेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया ऐसे कर दिया अब ज़रा देखो की अगर हमने इस पर पर्पेंडिकुलर डाल दिया है तो यह D पे गिरा drop draw AD perpendicular to BC ऐसा कर देने पर क्या in triangle ADB and triangle ADC नहीं इसको prove करा हूँ B is equals to C ठीक है चलो given है angle ADC ADC और बोलो यह बाई construction हुआ है अपने मन से अपने मन से ही बोल रही हो नहीं दिया तब भी जो दिया है उसमें से बताओ कुछ अगर और कुछ दिया है दोनों triangle अनुराग हाँ यह ठीक है AD is equals to AD तो यह common है बताओ क्या criteria बन रहा है A A A तो है दूसरा क्या लिया A A A A Sाइडें कहा है A A S A के अंगल फिर दूसरा अंगल हो Sाइड A A S बना की नहीं जादोरी, ओके एक मिनट फिर अगर बना हो गई है तो मैं रिकनेक्ट अपा हूँ A A S Congruency criteria triangle A D B is congruent triangle A D C तो इस वज़े से अब अगर ये congruent हो गया है तो क्या हम इसे यह कह सकते ही कि A B A C के equal है A B और A C So by C P C T A B is equals to A C इतनी बात समझ में आ गई बताओ By C P C T C P C T लेकिन कार्टिक क्या कह रहे हैं कह रहे हैं कि आपने इसमें बेकार में ही परपंडी कुलर डाल दिया हम होते तो हम एंगल बाई सेक्टर करते हैं ऐसा इसा कह रहे हैं कार्टिक जबकि अनुराब कह रहे हम होते तो मिट पॉइंट करते हैं तीनो अलग अलग बात कर रहे हैं खोवी एक जैसी बात करी नहीं दा अब मैं किसकी बात प्यक्वीन करूँ यह देखने वाली बात है, कार्थिक ने अंगल बाई सेक्टर किया, यहाँ पर प्रूफ देखो, कि ड्रॉ अंगल बाई सेक्टर, उसका प्रूफ देख लो, तो उसका प्रूफ आप लिख ले, तो ड्रॉ एंगल बाई सेक्टर ऑफ, किसका अंगल बाई सेक्टर, ड्रॉ एंगल बाई सेक्टर ऑफ एंगल बे, एड़ यह कर लिया, अब चला देखो, अगर यह हमने जॉइन कर लिया, तो इन ट्रेंगल, ए बी डी एन, ट्रेंगल ए सेक्टर तो कार्थी का फिर आप इसे प्रूफ भी करो, जब मैंने अंगल बाई सेक्टर कर दिया है, तो दिखाओ कैसे यह एंगल बी इस इक्वेस तो अंगल सी हो गया, ए डी इस इक्वेस टो ए ली चलो, कॉमन हो गया दोनों में, ए डी क्योंकि यहाँ भी ए डी बन रहा है, यहाँ भी ए डी बन रहा है, ए डी यह कॉमन है और उपर वाला गिवेन है, चलो, आगे, बी ए डी इस इक्वेस टो अंगल सी ए डी, यह भाई कंस्ट्रक्शन हो गया, अच्छा इस से क्या हो जाएगा, कौन सा टाइटेरिया लगा रहे हो, आगल, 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 आगल A B is equal to A C A B is equal to A C ये बात हो गई चलिए तो अब हम एक्जामपल ये तो बात होई गई है एक्जामपल 4 करें एक्जामपल 4 क्या दिया गया है कि इन ट्रेंगल A B C तो A B C एक ट्रेंगल दिया गया है इन ट्रेंगल A B C A B C तो यहां पर यहां नव इन ट्रेंगल A B C दिया बात होई बात होई गया है अंगल A का ये बात होई बना दिया है गिवन है A D is एंगल बाइ सेक्टर अफ एंगल A ऐसा बोल रहा है इस पर्पेंडिकुलर टू साइड A C और एक और भी बात कह रहा है कि A D किसके पर्पेंडिकुलर है क्या B C के पर्पेंडिकुलर है देख लो लिखा है इस पर्पेंडिकुलर टू साइड B C शोग एट तु सोग प्रूप क्या करना है की AB is equals to A C प्रूफ अनुराग प्रूफ कराओ ये बताया गया है ये पर्पेंडिकुलर है ये बताया गया है हाब बोलो इन ट्राइंगल थोड़ा तेज बोलो इस्क्वीन नहीं दिख रही है इस्क्वीन ठीक है थोड़ा ट्राइ करते हैं क्यों नहीं दिख रही है कि अब यह मुझे बताओ कोश्चन फिर से बताएं कि समझ में आ गया है कोश्चन में यह देखो कहा गया है कि यहां पर ad perpendicular to bc है और ad इसका angle bisector है दो ही चीज़े दी है angle का bisector भी है और perpendicular भी है और प्रूब करने को कहा जा रहा है प्रूब करो कि यह इसके equal है बताओ इसमें कौन कौन सा triangle ने बोलो सुर्यांस बता रहे हो तो बताओ a, b, d अनुराग आपसे अगला पूछेंगे and triangle बोलो क्या बताओ आपने कैसे अपने मन से presumption अंदाजा लगाया जा रहा है अनुराग बोलिये अनुराग बोलो माई रुख जाईए अनुराग बताईए अचा है नी बोलो माई a, b is equal to a, c a, b is equal to a, c a, b is equal to a, c यही तो प्रूफ करना है क्या पहले यही लिख लोगी a, bोली अनुराग a, d is equal to a, d यही तो ठीक बताया और बोलो a, d, b is equal to a, d, c a, d, b is equal to a, d, c और बोलो यह गिवेन है इच 90 डिगरी गिवेन और बोलो या, जिवेन दोलाए तीस्ती सीज क्या है अ, बोलो क्यों को वाई कंस्ट्रक्शन निगे न हमने कौं से करें यह गिवेन थे एडे जए एंगल भाई सेक्टर कि हमने कराए कंस्ट्रक्शन फिगर ने बनाए बुक में कि चलो अब माही अब इसमें यह बताओ कौन सा ककौन स्ट्रक्शन पयानी सब्साशन अब देखो इसमन नीचे का है चलो जिगंगे डेक्ट के बोलोगी ना नीचे कहां देखना पड़ता है का इंख देखो यह एंगल है इस एंगल के बाद यह एंगल है ना एंगल के बाद side equal है ना तो एंगल के बाद बताईए बाई एसे हुई कि नहीं बताईए ट्रेंगल ए बी डी यह चीज समझ में आई कि नहीं कि नहीं होगा तो फोन चेंज करेंगे देखो एक बार और देख लो नहीं तो फोन चेंज करेंगे अच्छा अब देखो तो यह चीज आपको समझ में आ गई माही मैंने एस कैसे किया एसे कि नाइंटी से कोई लेना देना नहीं अभी हमने आ रहे चेस कान को एसी जब पड़ीने लिग भी दोगी तो गलत हो जाएगी अभी आप देखो एंगल फिर क्या साइड ए ए और फिर उसके बाद एस कहा रहा है क्या ए के बाद एसा रहा है कि बीच में एसा रहा है ओके स्कीन ब्लर है तो रुकिए फिर नाओ यह बताओ कि एसे नहीं नहीं समझ में आया एंगल साइड एंगल एंगल साइड एंगल आप कौन सा क्राइटेरिया बता रही है बताईये तो मैं आपको फिर समझाओं एंगल पिर उसके बाद साइड पिर एंगल एंगल साइड एंगल कोई डाउट है तो बताओ चलो नहीं है ठीक है so by this criteria triangle abd is congruent to triangle acd यह congruent हो गया और इसके congruency से cpct लगाओ तो इसके cpct कए बनती है by cpct A, B is equal to A, C, A proof करना था, A, C hence proof, okay, next question देखिये, example 8, so, example 5, कहा जा रहा है, E and F are the mid points, अगर हमारे पास एक triangle है, तो हमने ABC triangle में, यहां से इसके mid point को मिलाया, जो की F है, और यहां से इसके mid point को मिला दिया, जो की क्या है, E, mid point का मतलब क्या होता है, क्या यह चीज इसके equal है, और यह चीज इसके equal है, ये midpoint हो गए ABC में तो हमें BF is equals to CE प्रूव करना है कि BF और CE इक्वल है चेक करें given क्या है और प्रूव क्या करना है now given है कि E is midpoint of AB and F is midpoint of AC तो ये AB और AC का midpoint है AB का midpoint है और AC का AB और AC का इतना दिया है चेलो तो अब देखो to prove कि BF और CE इक्वल है ये प्रूव करना है BF is equals to CE कार्टिक मुझे ये बताईए ये दो ट्रेंगल मैं आपको दे रहा हूँ अब आप अपनी intelligence से इसमें हमें prove करके बताएं कि ये दोनों ट्रेंगल किस तरीके से कांगुएंट है एक ये ट्रेंगल है और एक ये ट्रेंगल है दो ट्रेंगल दिये गए है अच्छा एक चीज और बता दूँ आपको A B और A C भी इक वाल है A B किसके इक वाल है A C के A B और A C भी इक वाल है तो इन ट्रेंगल अगर ऐसा लेंगे तो ठीक है A B है और A C है तो चल्ड़ इन ट्रेंगल एक A B F ले लो और दूसरा कौन सा ले लो A B ठीक है So A B F and other is A C E अब बताईए Angle A is equal to Angle A Angle A is equal to Angle A दोनों में Angle A है तो common हो गया A B is equal to A C गिवन है A B A C के गिवन है अच्छा ये गिवन है और क्या ऐसा हो सकता है कि मतलब यहां पर हमें क्या प्रूब करना भी है ये बताओ कि क्या A C का हाफ A F है और A B का हाफ A E है इससे कुछ आपको सपोर्ट मिल सकता है मतलब A B को क्या लिख सकते हो बताओ क्या A B को आप A E प्लस ए भी लिख सकते हो और इसे A F प्लस F C लिख सकते हो लेकिन मैं इसे क्या A E प्लस A E ही लिखूं और इसे A F प्लस A F लिखूं तो क्या ये 2 A E is equal to 2 A F हो गया और 2 से 2 कट गया तो अब इसको AF is equal to AE लिख दो AF क्यों लिखना चाहता हूँ इदर क्योंकि इस side AF है और इस side क्या है AE तो जो जिदा जो उधर ही लिखो तो अब हमारे पास कई चीजें हो गई है देख लो जरा क्या ये जो side है दो अलग अलग सीजें है triangle में देख लो एक ये triangle है और दूसरा कौन सा triangle है ये triangle है तो क्या ये side इसके equal की आपने AB AB आपने क्या AC के equal की क्या आपने AF AE के equal किया और क्या इनके बीच का angle भी equal किया बोलो इसके इकवल्स to this कर दिया ना AB is equal to AC इसके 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 अभी लाश्ट नहीं किया है देख लो AF AE के अबीच का इंगल तो मही कौन सा क्राइटेरिया बना मही नहीं है तो बोलो आप बताईये प्राथना कौन सा क्राइटेरिया बना कार्थिक सारा सार सो बाई SAS कौन्गूएंसी क्राइटेरिया SAS कौन्गूएंसी क्राइटेरिया जो ट्रेंगल आपने लिया था वो किसके कौन्गूएंट हो गया A, C, E तो क्या इससे जो वो पूछ रहा है कि B, F वो C, E के इक्वल हो जाएगा क्या और हो जाएगा तो किस सोर्स से होगा सी, बोलो बात समझ में आ गई इस इट क्लियर बताईए एम आई आडिबल तो कितनी बात समझ आ गई न पूछाओ हो जाएगा तो अगला कोश्चन देखो एक्जामपल 6 एक्जामपल 6 क्या कहता है कि हमने एक ISO 3 स्टेंगल लिया और ISO 3 स्टेंगल A, B, C है एक और चीज़ कही जा रही है कि A, B, A, C के इक्वल है A, B, A, C के इक्वल है and D and E are the points on B, C D and E are the points on B, C कैसे दिये गए है कि B, E, C, D के इक्वल है यह पूरा B, E और यह पूरा D, C यह इक्वल है B, E, C, D के इक्वल है B, E is equals to C, D इतनी चीज़ दी गई है तो शो करना है कि यह चीज़ इसके इक्वल है to prove A, D is equals to A, E कोई प्रूब कर सकता है anybody हमें इन दोनों ट्रेंगल को चोटे वालों कर सर्थ इन ट्रेंगल बताओ A, B, D, N, A, C, E A, B, D, N, A, C, E अब बोलो अचा, B, E is equals to C, D और दोनों तरफ आपने क्या माइनस कर दिया क्या D, E, D, E D, E माइनस कर दिया तो B, E में से D, E चला गया तो क्या बचा B, D और C, D में से D, E गया तो D, E हाँ, बोलो अनुराग अचा, यह बताओ कि यह चीज़ है पूरी तो इसमें से एगा D, E खटा दो ख़तम कर दो D, तो क्या बचा तो C, D और इसमें से भी यह चीज़ खटम कर दो बीचवाली तो क्या बचा तो क्या नीचे नीचे एक चीज़ बराबर हो गई अच्छा, और क्या बराबर है और और अधर थिंग्स आर इक्वल A, B, D तो एंगल B इस इगा टो एंगल T, कि बचा और यह लिया C, और बोल दिया B, C के भी इक्वल है, यह नहीं चीज़ है, जड़ा देख लेना थियोरम का यूज कर ले हैं, यह 7.1 कि जो इक्वल साइट्स के अपोजिट का एंगल इक्वल होता है तो एंगल B is equals to angle C, why it is so, angles opposite to equal sides, क्या बोला है इनो नहीं, angles opposite to equal sides, तो कार्थिक क्या क्राइटरिया बनता है इससे फिर साइड एंगल साइड, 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 एंगल, साइड, तो किस लिए I, S, A, S कॉन्ग्रुएंसी, क्राइटेरिया ट्रेंगल A, B, D इस कॉन्ग्रुएंट ट्रेंगल A, C, E तो इसकी C, P, C, T क्या बताती है corresponding parts of congruent angle क्या बताता है A, D is equal to A, E यह बताता है अब जड़ा देखो exercise 7.2 पे आईए और जब भी यह चीज हो जाए तो hence prove लिप दो यह proved हो गया है अब first question देखें कि कहा गया है कि एक triangle दिया है so given isosli strangle A, B, C figure नहीं दिया है अपने मन से बोला है कि given में isosli strangle A, B, C जिसमे की A, B किसके equal है A, C के और B का by sector और C का by sector देख लो B का भी by sector कर और C का B का by sector कर लिया C का भी by sector कर लिया और यह दोनों कहां मिलते हैं ओपर यह मिल जाते हैं join A to O A से O को join कर दो तो O नीचे लिए A से O को join कर दिया जैसे वो कह रहा है वैसे कर दिया अच्छा यह मैं बता दू यह दोनों angle equal है और यह इसके equal है क्योंकि by sector है so अब आप इसे EF भी ले सकते हैं so B B E is by sector of angle A C F is by sector of angle C ठीक है they meet at O join A O यह भी क्या गया है अब आपको बताना है कि O B is equals to O C यह side पूरी इसके equal है जो यह बादी side है वो किसके equal है given to prove प्रूब क्या करना है O B is equals to O C O B कहा है O B O C के equal है तो यह हमें prove करना है तो यह बताओ कि क्या प्रूब देखो बोलो अनुरा एक बता रहे हो क्या प्रूब यह बताओ बताओ A B is equals to O C given A B is equals to O A C given फिर Angle B is equals to O C कि अपोजिट ये क्या है एंगल्स एंगल्स क्या अभी नहीं लिखना है लिख देंगे चलो अभी नहीं लिखेंगे थोड़ी देर में कि ये क्या है ये एंगल्स हैं एंगल्स अपोजिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट Angles opposite to equal sides हो गया तो क्या इनका half भी equal होगा Half angle C अब बताओ इनका half कितना है Angle B O C Is equals to B का half B O C और C का half O C B तो अगर ये angle इसके equal हो गया तो क्या होगा B O C का उल्टा क्या है B O C के उल्टी वाली चीज़ इदर लिखना B O C ने लिखो लिखो O B C यहां ये बात गन्दत हो गई क्या लिखना पढ़ेगा O C B तो O चीक है half B का उल्टा हो गया O B C और वहां C का half क्या हो गया O C B तो अब बताईए O B C के opposite side क्या होई O B नहीं बोल सकते हो ना इस angle के opposite side क्या होई उसे लिखना इसके नीचे हाँ O C B के opposite क्या साइड है O B है तो यहां लिखो कि sides opposite two equal angles यह कौन सी theorem है हाँ यह 7.2 है तो यह prove हो गया अब इसी का second part है second part क्या कहता है second part कहता है ए ओ बाइसेक्स एंगल ए तो प्रूव ए ओ बाइसेक्स एंगल ए तो प्रूफ देखिए यह हमारे पास फिर से एक ताइंगल आ गया जिसमें यह और यह और इससे ही मिला दिया तो ए ओ और यह है बी और यह क्या अभी तक यह प्रूव कर चुके हो कि बीयो इजिक्वस्टू दिस यह प्रूव कर चुके हो क्या अब क्या यह बात आपकी जानकारी में है कि यह चीज इसके इक्वल है क्या यह समझते हो कि यह चीज कॉमन है कि और यह भी मानते हों कि जो कांट्रोंसी वो ट्रिपल अन्हीं बताई गई क्या वह बताई कि अंगू सी लगाई जा सकती इस 미ाश्ट्र इसके आगे तो हम इससे पहले कीकोई congruency लगाएंगे अब देखो कि हम S.A.S. लगा देते हैं ये बताओ कि क्या ये angle इसके इकवल होगा ये प्रूफ करना असान है तो S.A.S. लगा दो उससे चीज बन जाएगी प्रूफ में in triangle A.B.O and triangle A.C.O तो क्या angle भी angle C के इकवल है तो क्या इनका half भी इकवल होगा ये तो given है ना इकवल है कि नहीं गिवन था given नहीं था that is angle opposite to equal sides क्यों equal है angles opposite to equal sides अच्छा ये बताओ half of B क्या होगा half of B क्या है पता करके बताओ A.B.O A.B.O और उदर क्या होगा A.C.O A.C.O और बताओ क्या-क्या लिखें जिससे की कान गुएंसी निकल सके O-A.B.O A.B.O हमें प्रूब करना रहीं जो प्रूब करना है क्या yn क्याआए पूर प्रूब करना है कि अबाई सेक्ट करता है जो दिया है वही लिख सकते है वो तो फिर बाद में सीपी सीटी से निकल के आगा जो प्रूब करना है और बताओ ये एंगल इसके एकवल हो गया है क्योंकि पूरा पूरे के एकवल तो आदा आदे के एकवल और बोलो यह तो प्रूब करना है ना अभी पहले तो कॉंगुएंसी बताओ तब जाके सीपी सीटी निकालो गए अभी तो एक ही पार्ट बताया आपने हाँ बोलो बोलो नो नो वो नहीं कर सकते हो ऐसा कुछ नहीं दिया कि यह सेक्वदर आप बोलो की बी ओजिक वर्ज टू सीओ यह बोला है किसी ने बी ओजिक वर्ज टू सीओ क्यों हुआ क्यों की प्रूफ देबव प्रूफ इन फर्स्ट पार्ट का यह बात प्रूब हो चुकी है यह की बात है ओबी जिक वर्ज टू सी लिखो यह बी ओजिक वही लिख लो उससे क्या फर्क पड़ता है तो इसलिए यह प्रूफ इन पार्ट वन अच्छा एक और चीज आपके ख्याल में आई कि एबी एसी के इकवल है तो अब यह देखो क्या साइड साइड एंगल साइड कोई कांगोंसी बनती है यह साइड मैंने प्रूब कर दी एंगल भी प्रूब कर दिया और यह के साइड इदर से देख लो साइड एंगल साइड कोई कांगोंसी बनती है कौन सा क्राइटेरिया है तो इस क्राइटेरिया से क्या हो जाएगा ट्राइंगल ए बी ओ वो किस के कांगोंसी हो जाएगा क्या एसी ओ ए बी ओ तो एसी ओ इसके कांगोंसी हो गया देख लो फिर से देख लो ए बी शी बोलो अच्छा इसकी सीपी सीटी से क्या निकल के आएगा तो इससे क्या पता चला तो ए ओ यह दोनों एंगल एकपल हो गए तो ए ओ इस एंगल बाइ सेक्टर अफ एंगल ए सेकंड कोश्चन पर आईए सेकंड कोश्चन में एक फिगर दिया हुआ है कि ए डी परपेंडिकुलर है नाव ए डी इस परपेंडिकुलर तो बी सी यह गिवेन है ए डी इस परपेंडिकुलर तो बी सी ठीक है ए डी इस परपेंडिकुलर बाइ सेक्टर भी है अफ बी सी पर्पेंडिकुलर भी है और बाई सेक्टर भी है यानि साइड का बाई सेक्टर भी है पर्पेंडिकुलर बाई सेक्टर क्या होता है पर्पेंडिकुलर भी हो और जिस पर पर्पेंडिकुलर हो क्या उसको आधा आधा करता हो BD is equals to CD इतनी चीज़ दिये क्या इतना काफी है प्रूफ करने के लिए कि A B is equals to A C सुर्यान्स प्रूफ करो बड़ी सदल चीज है so to prove A B is equals to A C प्रूफ करिये एक मिनट इन फ्रेंगल A B D and फ्रेंगल A C D आप बोलो B D is equals to DC DC बोल रहा हुप कि C D C D बोलना न जैसे B D है तो वैसे C D बोल रहा हुप ठीक है यह given है और बोलो B A D is equals to C A D अपने मन से क्यों ऐसे equals कर दे तो यह दिया है क्या B A D यह दोनों equal दिये है अपने मन से क्यों बनाने लगते है जो दिया है उसे given इसी क्या यह equal है यह दिये है क्यों अपने मन से बोल रहा हूप जो चीज इक्वाल नहीं दिया है ऐसे तो किसी को भी कुछ कुछ मन इसे तो किसी को भी कुछ अगल A D B is equals to angle A D C क्यों equal है हाँ given है each 90 degree given perpendicular है ना और बोलो एक चीज और चाहिए AD is equals to AD AD is equals to AD क्यों कौन सा criteria बन रहा है अच्छा बताया आपने side देखो बहुत अच्छी बात बताई है सुर्यांस ने side angle or side समझ में आगी बात फिर से देख लो पूरा execute किया है सवाल को और यहां पर भी side angle or side तो भाई SAS congruency criteria क्या हो जाएगा SAS congruency criteria triangle अब जो उपर लिखा है भाई लिख दो ABD is congruent to triangle ACD और इसकी CPCT क्या बनेगी सुर्यांस ABD is equals to AC hence proof यही चीज प्रूव करनी थी कि नहीं तो यह चीज हमने proof CPCT का मतलब है अगर दो triangle congruent हो जाते हैं तो उनके बचे हुए हिससे that is इसका मतलब होता है कि corresponding parts of congruent triangle भी equal होंगे तो हमने यह proof कर दिया है कि ABD is congruent to ACD यानि ABD और ACD तो यह triangle और यह triangle यह जो भी हमने triangle proof किया है यह बिल्कुल एक दूसरे पर overlap हो जाएंगे तो हमने तीन चीजों से proof किया है वैसे तो तीन से किया है लेकिन होती तो चाहे चीज है total कितनी होती है six तो एक साइड बच गई दो एंगल बच गई तो अगर वो एक दूसरे पर overlap हो रहे है superimpose हो रहे है तेन इट कैन बी taken as granted the other one side and other two angles are equal तो क्या यह side बच गई थी equal करने को तो वो side equal मान ली जाएगी क्या यह दोनों angle बच गई थी equal करने को तो वो भी equal मान ली जाएगे क्योंकि चीजें जब overlay up कर रही है तो फिर हाथ खंगन को RC क्या तो ठीक है कि नहीं तो इसका मतलब है तो क्या A B और A C जो इसके corresponding parts corresponding का मतलब A जो है B A को correspond कर रहा है B C को कर रहा है तो क्या A B A C के equal होगा इसको कहते हैं कि corresponding parts of congruent triangles are equal यदि दो त्रिभुच सर्वांग रिसम हैं तो उनके जो आपस में संबंदित हिस्से होते हैं वो भी equal होते हैं और equal बात समझ में आ गई तो एक बार congruency established हो जाती है तो बचा हुआ side और बचे हुए दो angle को आसानी से equate किया जा सकता है हमारी established हो गई है तो क्यों ना हम इसको इसके equal कर दें बोलो तो हमने कर दिया है अब बाकी की छीज़ें next class में करेंगे आज के लिए इतना ओके प्रेंगे लिए झाल झाल